नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और फिर से स्वागत है मेरी एक नई रेसिपी में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मटर पनीर की सब्ज़ी, जो कि बहुत ही चटपटी और मसालेदार बनने वाली है। तो उसके लिए हमने लिया है ढाई सौ ग्राम पनीर और उसको ऐसे लंबे लंबे पीस में हमने कट कर लिया है। आप चाहें तो चौकोर या जैसे आपको पसंद हो, आप उस तरीके से काट सकते हैं। और साथ में हमने लिया है मटर, ये देखिए। तो मटर को ना पहले हमने धो करके और गर्म पानी में रख दिया था थोड़ी देर के लिए। मतलब गुनगुना पानी था, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं था। तो बस उसमें डाल के और दो टमाटर लिए हैं साथ में। और इधर हमने लिया है दो मीडियम साइज़ के प्याज और आठ दस कली लहसुन, चार पाँच हरी मिर्च और एक छोटा टुकड़ा अदरक का। और साथ ही में एक लाल मिर्च भी लिया है। अगर लाल मिर्च आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप हरी मिर्च ही डाल लें अपने हिसाब से, जितना तीखा आपको पसंद है। और इधर हमने चढ़ा दिया है कढ़ाई, उसमें डाल देंगे सरसों का तेल। और तेल बहुत ज़्यादा नहीं डालना है अभी, थोड़ा ही तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो गया है तो हम उसमें डाल देंगे आधी चम्मच जीरा और जीरा को अच्छे से चटकने देंगे। और फ्रेंड्स, आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करिए। और आपके अच्छे अच्छे से प्यारे प्यारे से कमेंट पढ़ के बहुत अच्छा लगता है। और आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं वो भी ज़रूर बताइए फ्रेंड्स। तो बस ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। और इधर साथ में हमने डाल दिया है दो हरी इलायची, ये छोटी वाली इलायची है, इसको भी अच्छे से इसमें जीरे के साथ में भून लेंगे। और फ्रेंड्स, ये इलायची का फ्लेवर ना बहुत अच्छा आता है, तो आप लोग इलायची ज़रूर डालिए। मतलब जब पनीर की सब्ज़ी बना रहे हैं ना तो उसमें इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए, इलायची को भी हमने अच्छे से भून लिया है जीरा के साथ में, देखिए। और अब डाल देंगे इसमें जो हमने प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च लिया था ना, तो उसको भी भून लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है फ्रेंड, बस थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, बस इतना। ये देखिए, और इस तरीके से आप पनीर की सब्ज़ी बनाएंगे ना, बहुत टेस्टी बनती है, खाने में बहुत अच्छी लगती है। पूड़ी, पराठा, चावल, रोटी, जैसे आपका मन हो आप इस सब्ज़ी को खाइए। और साथ में हमने डाल दिया था इसमें टमाटर, उनको कट करके, और बहुत ज़्यादा छोटा-छोटा नहीं काटना है फ्रेंड्स, बस मतलब मोटा-मोटा काट करके इसमें डाल दिया है। और बस देखिए, इसको पका लेंगे अच्छे से। बहुत ज़्यादा लाल या बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस इतना करना है कि सॉफ्ट हो जाए, जैसे क्योंकि अभी हमें ना इसकी ग्रेवी बनानी है। तो बस ये देखिए, चलाते हुए इसको ना अच्छे से। और फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनती है। इस तरीके से अगर हम बनाते हैं ना तो ग्रेवी बहुत अच्छी और एक क्रीमी सी बनती है। तो अगर इस समय आपके पास में काजू या कुछ ऐसा डालना चाहते हैं आप तो डाल सकते हैं, मैं नहीं डाल रही हूँ इस समय, लेकिन आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं दो तीन काजू, तो उससे भी एक क्रीमी वाला टेक्सचर आ जाता है। तो बस ये देखिए, इसको पकाते रहना है।
तो ये देखिए, बिल्कुल इसको चलाते हुए हमने अच्छे से सॉफ्ट होने तक पका लिया है। बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो गया है ना प्याज, और देखिए टमाटर भी हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। तो बस हमें ऐसा ही पकाना है। और पकाने के बाद में ना ये ठंडा कर लिया था हमने, ठंडा होने के बाद में अब इसको हम मिक्सी जार में निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स इसको ठंडा अच्छे से कर लिया है, तभी हम इसका पेस्ट बनाएँगे। ये देखिए, और साइड में इधर हम एक उसी कढ़ाई में तेल डाल देंगे सरसों का। और तेल को अपने गरम कर लिया है तो अपने पनीर को ना हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे इसमें। बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है फ्रेंड, बस थोड़ा सा फ्राई, हल्का सा मतलब ब्राउन हो जाए बस इतना। और फ्राई करने के बाद ही इसको बनाएँगे हम। तो ये देखिए सारे पीसों को डाल दिया हमने इसमें। और बहुत हल्के हाथ से फ्रेंड्स इसको हिलाना, नहीं तो ना हमारे पनीर टूट जाएँगे, क्योंकि पहले बहुत सॉफ्ट रहते हैं ना, तो एक तरफ़ से अच्छे से पक जाए उसके बाद ही हम इनको उलट पलट करेंगे। तो ये देखिए एक तरफ़ से थोड़ा ब्राउन हो गए हैं, ये देखिए। फिर हल्के हाथ से इनको हिलाते हुए फ्राई कर लेंगे। ये देखिए बस इतना ही हमें रखना है इनको, बहुत ज़्यादा लाल या बहुत ज़्यादा वैसे नहीं करना है, बस थोड़ा ही ब्राउन होने तक ही पकाना है फ्रेंड्स। और ये देखिए फिर इसको निकाल लेंगे अलग बर्तन में। तो पनीर को हमने निकाल लिया है और तेल हमारा गर्म है। अगर आपको ज़्यादा लग रहा है तेल इस समय पे तो थोड़ा सा निकाल भी सकते हैं, और वैसे मुझे ये सही लग रहा है तेल इतना। तो ये देखिए।
तो फ्रेंड्स, हमने इसमें डाल दिया है जीरा, और जीरा डालने के बाद में इसमें डाल देंगे हम अपने मसाला, जो हमने पेस्ट बना के रखा था ना, अदरक, प्याज, लहसुन का, वो पेस्ट इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से इसको पका लेंगे मसाले को। और फ्रेंड, बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार होती है। आप इस तरीके से ज़रूर बनाइए मटर पनीर को। ये देखिए कितना अच्छा सा मसाला हमारा भुन रहा है। तो देखिए मसाला हमारा भुन गया है काफ़ी। अब हम इसमें डाल देंगे अपने बाकी के मसाले, जैसे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और सब्ज़ी मसाला। सब्ज़ी मसाला आप जो आपके पास में है वो ले सकते हैं, या जो अभी आपको पसंद हो आप वो मसाले का यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें सारे मसाले डाल देंगे।
हमने मिर्ची पाउडर नहीं डाला है फ्रेंड्स, इसलिए क्योंकि ना हमने हरी मिर्च पहले ही पीस लिया था तो फिर काफ़ी तीखा हो जाएगा। और साथ में डाल दिया है नमक। और साथ में डाल दिया है कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे ना कलर बहुत अच्छा आएगा फ्रेंड्स। तीखा हमें ज़्यादा नहीं चाहिए क्योंकि हमने मिर्ची पहले भी पीस लिया था तो बस कलर के लिए हमने मिर्ची डाला है इसमें। और बस अच्छे से मिक्स कर देंगे सभी मसालों को। और फ्रेंड बहुत टेस्टी, बहुत अच्छी सब्ज़ी बन के तैयार होती है। इसमें कुछ हमने अलग से मसाले नहीं डाले फ्रेंड्स, वही जो हमारे घर में हम लोग यूज़ करते हैं डेली, बस वैसे ही मसाले हैं। ना इसमें दूध है, ना क्रीम है मतलब कुछ भी चीज़ अलग से नहीं डाला हमने। तो जैसे हमारा मसाला भुन गया था तो इसमें सबसे पहले हम डाल देंगे अपनी मटर और थोड़ा सा मटर को मसाले के साथ ही भून लेंगे। ये देखिए। और इस मटर को ना फ्रेंड्स पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत जल्दी पक के तैयार हो जाती है। तो मतलब ज़्यादा हमें भूनना भी नहीं है, बस थोड़ा सा भून करके और अपना पनीर डाल देंगे इसमें और अच्छे से हल्के हाथ से इसको मिक्स कर देंगे। बहुत ज़्यादा उससे नहीं करना है फ्रेंड, नहीं तो ना पनीर हमारा टूट जाएगा। तो बस हल्के हाथ से इसको मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद में ना देखिए इसमें डाल देंगे हम पानी। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं कि मतलब जितनी ग्रेवी आपको जिस हिसाब से चाहिए। और हम लोग चावल के साथ खाएँगे, रोटी के साथ में, तो इसलिए थोड़ा सा पतली ही ग्रेवी में रखूँगी। तो ये देखिए बस इतना पानी डाल करके ना इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं। और फ्रेंड्स इस तरीके से आप लोग ज़रूर बना के देखिएगा। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी में उबाल आ गया है और खुशबू भी बहुत अच्छी आने लगी है फ्रेंड्स। ये देखिए बन के हमारी सब्ज़ी तैयार हो गई है इस तरीके से। अगर आपको थोड़ी गाढ़ी ग्रेवी पसंद है ना तो आप थोड़ा सा और पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे ना तो फिर थोड़ा सा और गाढ़ी ग्रेवी हो जाएगी या पानी की मात्रा आप कम कर लें। ये देखिए बस हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। आप पूड़ी, रोटी, चावल जिसके साथ मन हो उसके साथ में खाइए और रेसिपी कैसी लगी ज़रूर से बताइए।